प्रमाजल प्रतेश ते पहाडी खेत्राद वीच लगातार होरी बारिश करके पाखडा डेम दे गोबिन सागर चील वीच जलब पत्र काफी बद गया है जिस करके पाखडा ब्यास मैनेजमेंट बोर्ड वलों अपने चारो फलाट गेट खोल दिते गए हान जिस्ते जरिये पंजाह यार क्योशिक पानी शट्या जा रहा है पाखडा ब्यास मैनेजमेंट बोर्ड दे चीफ अन्जीनिर दे मताबक जेकर मौसम वे पाखडी मनी जावे ता अगले दो दिन दिन तक पारी बारिशों दी संबावना है इसे नुत्यांच रखते ही पाखडा ब्यास मैनेजमेंट ने तैई ही यार क्योशिक नंगल दी नेर वीच जटकी अनांदपुर सब हाइडल नेर वीच स्ताई ही यार क्योशिक पानी शट्या जा रहा है पाख़डा ब्यास मेनेजमेंट वोलों स्तिती ते नजर रखी जा रही है अते जहे विच जेकर हेटरी लाक्यां वेचे कोई नुकसान दी खबर होंदी है तब पाख़डा डेम दे पानी ते कंट्रोल किता जा सकता है क्या है कर दो गल्ड़ा एक होग दो अल्ड़ान बागचिक। इस तमें भाकरा जलशाय में 1674 फीट का लेवल है और IMD की तरफ से आने वले दो-तिन दिनों में भारी बारिश का अनुमान है इसको ध्यान में रखते हुए बोर्ड मैनेजमेंट की तरफ से ये फैसला लिया गया है कि भाकरा बान से फ्लट गेट से कुछ पानी छोड़ा जाए इस समय 36,000 क्योशिक्स पानी टरबाइन्स के थूड़ा जा रहा है जिसको बढ़ाकर हम 50,000 तक पहले लेकर जाएंगे फिर इसको 55,000 तक लेकर जा सकता है भाकरा डैम से जो नीचे से 40 और 555 के बीच में पानी जाएगा उसमें से 23,000 क्योशिक्स पानी हमारे नंगल हैडल चैनल और अनंतप्र हैडल चैनल से पहले ही जा रहा है और बाकी बचा हुआ 27,000 से 30,000 क्योशिक्स पानी नंगल डैम स्ट्र मेरिया में जो भी खड़े हैं उनमें भी पानी भारी पानी आता है तो हमारे भाकरा से जो रिलीजिद हैं उनको कंट्रोल किया जाएगा ताकि सिंक्रोनाइजेशन अवाइड की जाए शिरियन अधपुर साब तो विमल कुमार्दी रिपोर्ट पांजब टुडे